नमस्कार दोस्तों तो आज का अपना टॉपिक है कि बांसुरी में ब्लो कैसे करते हैं। इसे सीखने के लिए कम से कम एक महीना तो लगता ही लगता है। इसलिए अगर बांसुरी में ब्लो करते नहीं आ रहा हो तो कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप धीरे धीरे सीख जाओगे। अगर आपको कोई समस्या आ रही है तो नीचे कमेंट बैक बॉक्स में डालें और मुझे बताएँ, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। तो सबसे पहले हमें बांसुरी का जो ये पार्ट है इस पर हाथ नहीं रखना है, हमें ऐसे बांसुरी को पकड़ना है इस तरह से। और बस हमारा जो ये नाक है, नाक के नीचे ऐसे होठों पर पकड़ना है ऐसा, और बीचों बीच नाक के सेंटर में दोनों होठों के बीच ऐसे हमें बांसुरी को पकड़ना है और धीरे से इसमें हवा ब्लो करनी है। कई बार ऐसा होगा कि पांच बार फूकने के बाद एक बार ही आवाज़ आएगा, तो अगर तुम जैसे जैसे रियाज करोगे ये तुम्हें आता जाएगा। इसलिए इसे कम से कम महीना लगेगा ही, ऐसा तुम मन में पकड़ के चलो। फिर से एक बार देख लेते हैं। ऐसे नाक के नीचे दोनों होठों के बीच नीचे के इस होठ पर बांसुरी के भाग को रखना है और ऐसे धीरे से उसमें हवा छोड़नी है। ऐसे शुरुआत में तुम्हारा आवाज़ नहीं आएगा, फिर ऐसा एंगल चेंज करके देखने का है। तो ऐसा धीरे धीरे आवाज़ आने के लिए शुरुआत हो जाएगी। फिर बाद में पाँच पाँच के आपको सेट करने हैं ऐसे।
पूरी सांस भर लेनी है और धीरे से छोड़नी है। सांस छोड़ने के लिए ज़्यादा ताकत नहीं लगानी है, बस एकदम धीरे से सांस को छोड़ना है। अगर आप आँख बंद करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। और दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना कि बांसुरी सीखते हुए सबसे ज़रूरी चीज़ है पेशेंस और अच्छे गाइडेंस से उसे सीखना। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे कृष्णा, बांके बिहारी की जय।